आपने ये लगा दियात्या हैं मेरा आज प्रदेश के जो आलात हैं ऐसे आलात किसी भी सरकार में नहीं हूँ इस देश में हमने अमर्जन्सी देखी और इस देश में अपने ऐसे ऐसे लोगों का राज देखा था जब वो सत्ता में होते थे तो ऐसे फैसले लेते थे जिसकी आप पोजिशन ढट करके विरुपता करता था कि अब बावजुद उसके विए उन लोगों के अपनी पैचांट थी आज देश और प्रदेश के अंदर आज इस किसम की सरकार हैं इस जिससे हर व्यक्ति उप चुका है आज कोई कानून वेवस्ता नहीं है आज बरस्ता चार्ज हो करम सीमा के उपर है आज हर वर्ग की अंदेखी हो रही है आज करमचारी प्रेशान है आज वैपारी प्रेशान है किसान तो पिठ्रेच है महिने से लगा तार इन तीन किर्षी के काले कानूनों के खिलाब अपनी लड़ाई लड़ रहे हैं आज तो स्टूडेंट भी दुखी है मजदूर जो है आज मजबूर होकर के प्लाइन कर रहा है वापिस जा रहा है क्योंकि उसको ना तो इंडिस्टी में जो ना सरकार से कहीं कोई उमीद बची सरकार तो गरीब आदमी के साथ खिलवाड कर रही है जब इनको जुरूरत पड़ती है तो डी सी रेट के ऊपर अलग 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 लोगों की भरती कर लेते हैं और जैसे इनकी जुरूरत पूरी हो जाती है उन लोगों से रोजगार खीन लेते हैं आप किसी को एक महिना काम पे रख करके बिना किसी नोटिस के अगर उसको निकालते हों तो फिर उसको नई जोब ढूड़ने में बहुत वकत लगता है उस दोरान उसको किन प्रस्तीतियों से गुजरना पड़ता है यह वो व्यक्ति बता सकता है अपनी पीड़ा आज तो मुख्य मंत्री जी का इतना अडियल रविया है कि उनकी वज़े से रोज परदेश में आलात खराब हो रहे हैं आज सत्ता के अंदर जो लोग बैठे हैं वो रोजना क्रोना की महामारी को बढ़ावा दे रहे हैं बजाए इस पर कंट्रोल करने के अगर यह कंट्रोल करना चाहते हैं तो फिर यह कार्यक्रमनी बनाते हैं बड़ी अरानी की बात है कि बीजेपी के जेजेपी के विधायक जो है हॉस्पिटलों में जाते हैं और हॉस्पिटल में जाकरके जातिका करन होता है वहां उद्गाटन करते हैं आप किसी को वैक्सिन लगाने के लिए किसी स्टाफ की ड्यूटी लगा रहे हैं अगर वह ग्यूंत बिज़ैकर आप में बीजेपी का जे जीजेपी का विधायक अफ़ार कि स्टाफ करें कि एक नियुक फो जायी किप उसरेक्शिन की वेलीव खतम हो जातकी अगर उस व्यक्षिन को किसी को लगा भी दोगे तो उसका कोई उसको फाइदा नहीं होगा इसका मतलब सरकार सिर्फ और सिर्फ अक्वार की सुर्कियों में बढ़ना करती है केवल और केवल सरकार के फैसले लोगों के प्रिशान करने के लिए और जब ऐसे लोगों का विरोध करते हैं तो फिर उनकी जवान इतनी ज़्यादा फिसल जाती है सत्ता में बैठे लोगों की कि सुणने वाड़े को भी ना केवल शर्मिंदा होना पड़ता है बलकि ऐसा लगता है कि यह वैक्ति तो पंचायत के पंच के काबिल भी नहीं है यह ठीक है कई दफा मनुश्य जो है मजबूर हो जाता है कोई सक्त भाशा बोलने के तो मैं भी अनेक दफा सक्ति से बात करता हूं लेकिन उस सक्ति का यह मतलब नहीं होना चाहिए कि आप अपनी मरियादाओं को लान दे मुझे भी कई दफा बहुत सारे पत्तरकार साथी जो है इस तरह का स्वाल कर लेते हैं जिसके दो अलग अलग पहलू बन जाते हैं जिसके दो अर्थ रिकाड़े जा सकते हैं लेकिन अगर को मरियादा बोलता है तो इसका मतलब पोस्पद के काबिल नहीं है कि पबली जो है कि विदान सभाग के अंदर किसानों के बारे में बहुत कुछ सानुवती बटोड़ने की कोचिश में था लेकिन तहीं मुझे जो फीड़ वैकर अपने लालच में तहीं अपने स्वार्थ के यह उसने जो है जिन लोगों को माबाप के संग्या दी थी उनको अप्मानित किया और उसने परदेश का महौल खराब किया हैसला तो उनकी पार्टी करे सरकार करे क्या करे क्या नहीं करे लेकिन तिस वाशा का परियोग उसने किया जैसे दूसरे किसानों के खिलाफ मुकदमे दर्श किया गए अरेस्ट किया गए हैं बबली के खिलाफ भी एफ आई आर लोज होनी चाहिए और एफ आई आई आर कोई ये नहीं कोई जाकर के क्राए सरकार को सब्हें में इस पर संग्यान लेना चाहिए क्योंकि उसने पूरे देश के अंदर अर्जना प्रदेश को अपमानित किया है बदनाम किये हैं इसके उसके खिलाब जो और उसके खिलाब भी पुनिदाराओं के तैत कारवाई हो सबसे पहला प्रत्या तो उसके खिलाब इस बात का हो कि उसने लोगों को उक्साया अगर किसी ने उसको रोकने की कोशिश करी तो बजाए गाड़ी गलों चोने के बजाए उस्तरे की बाशा का प्रियों करने के रोक करके पूछता उनसे कि बताओ भी क्या चाहते मुझे मेरे उचाना अलका के प्रोग्राम थे उधार्ण बतातमा और मैंने जैसे पहले दिन अपने प्रोग्राम स्टार्ट किये तो कुछ लोगों के पेट में दर्द हो गया है और उन्होंने अपनी पालिटी के कारिये करता हूं कि जुम्मेबारी लगाई कि तुम जाओ जा करके अवे सिंह के खिलाब परदर्शन करो काड़े जंडे दिखाओ जब दूसरे गाम जा रहा था तो दोनों गाओं के बीच में एक मोड था सडक का वहां खड़े मिले मुझे दस पारा लड़के उन्होंने काड़े जंडे ले रखे थे मैंने गाड़ी रोकी और बहुत साथ ही उन्हें का कि गाड़ी रोकने के जुरूरत नहीं है बेवदे के पास कोई जबाब नहीं था मेरी बात कि अखिर मैंने उनसे यह भी का भी कोई बीजेपी का जेजेपी का कोई ऐसा लीडर आ रहा है जिसकी विज़े से आज आप अक्रोशित हो आज आप उस्से में हो आज आप कही उनके फैसलों के खिलाप है अपना बढ़ास निकार ल अगर तुमारी पंचायत का फैसला हो तेरे गाहों के अंदर जबाओं तुमारे जब गाहों के चोगान में लोगों से मिलू तब अपना फैसला सुना देना पंचायत मुझे केगी हमारे गाम में ना तो नहीं आउंगा पंचायत अगर मेरा वेलकम करेगी तो तेरा फैसला तो मिट्टी में मिल जाएगा आखिर उन लोगों को जाना पड़ा तो बबली को भी रोक करके पूछना चाहिए था विए आप मेरे परति क्यों दराद हो कि मैंने तो तुम्हारी बात विधानसवा में उठाई है कि वजाए उसने यह बात पूछने के उन लोगों को कहीं बढ़काने की कांग किया और उसकी उन गाणी गलोच से इस तरह का महौल बन सकता था कि टुहना में कितना ही बड़ा किसी का भी नुक्सान हो सकता है यह तो मैं वदाई देता हूं किसानों को जिनोंने एक जिगाई कट्थे हो करके संक्टित हो करके उसका विरोध किया अर विरोध करके उन्होंने का कि वझपाति मांगले हम सारी बात करदें नहीं मांगे तो सरकार उसके किलाभ एफ पाईयर लोगिमे सरकार को फाईयर 50 और विर जिसे-त के तहरें उनके खिलाफ कहला हो रहे है यह सब जो हो रहा है आज है कि सब के पिछे RSS का हाथ है, RSS ने हमेशा कैसे प्रदेश में देश में इस किसम का महौल बने, जिससे समाज के लोग आपस में बटे हैं, यह समाज को मांटने वाले लोग हैं, अगर ऐसे लोगों के हाथ में लंबे समय तक 27 देश की प्रदेश की रहेगी, तो यह मान के चलो, कि हम देश के अंदर अपने आपको ऐस रुक्षित महसूस करेंगे, हर वर्ग का, हर समाज का व्यक्ति जो है, उसमें भैका महौल पैदा करने की कोशिश में हैं, हमारी पार्टी ने एक फैसला लिया है, मैं आपको इस फैसले से अवगत करा जिता हूं, फिर उसके बाद हमारी बीटिंग है, आपने भी अपना कहीं जाना आना होगा, कल पांच जून है, और कल करांती दिवस है, कॉंग्रेस पार्टी ने जब इस देश के अंदर अमर्जनसी लगाई थी, उससे पहले, जैपरकास नारायन जी की नेत्रितव में, इस देश में सरकार के खिलाप एक आंदोलन शुरूआ था, आरक्षन को लेकर के शुरूआ था, आज किर्ची के काले कानुनों को लेकर के आंदोलन चल रहा है, वो आंदोलन भी पांच जून को कुरांती दिवस के रूप में और ये भी जो है, किसानों का जांदोलन इसको एक वरस हो गया, इस पांच तारीक को केंदर की सरकार ने, ये तीन किर्ची के काले कानून बनाने के लिए, अपनी तरफ से एक नोटिवेशन निकाना था, इसलिए हमारी पार्टी ने फैसला किया है कि हम इसको कल विरोध करे करेंगे हमारे हर डिस्तिक हैड़कवार्टर के उपर, जो काले कानून का जो परतियां जो है, वह उनको जडाएंगे और इसका ड़ट करके विरोध करेंगे, हमारा ये विरोध तब तक जारी गएगा, जब तक ये तीनों काले कानून वापिस नहीं हो जाएंगे. हमारी परटी ने प्애ले दिन के है कि इसका विरोध किया अर जैसे-जैसे किसान संट्टनों ने अपड़ी शहमति के साथ अंदोलन को शूरू किया, इस लडाई को लड़ना सुरूख किया, हमने खुल करके समर्थन दिया, और ना केवल समर्थन दिया, बल्कि पुरिय इसको एक मैसिज दिया किसान को कि इंडियन नैशनल लोगदल पार्टी चोदरी देविलाल का लगाया वपोद्व है और चोदरी देविलाल ने किसान और मजदूर के लिए बड़े से बड़े पदों को भी ठोक करें मारी त्याग दिया है हमारी पार्टी का भी यह निड़ने था कि हम चोदरी देविलाल के दिखाएवे रस्ते को आगे बढ़ाएंगे हम उनकी नीतियों को पूरे देश पे कैसे प्रतारित किया जासके कैसे लोगों को समझाए जासके उसके लिए पैसले लेनी और सब साथ यह ने मिलकर के मुझे शेका था कि आपको विधान सभा से आज इनकिर्षी के तीन काड़े कानुनों के खिलाफ अस्तिफा देना चाह कि आज अरानी की बात है कि सरकार चुनाव नहीं करा रिडर के भाग रहे हैं इनकी मन चाहिए है कि इस चुनाव को मारस तक टाल दिया जाए कि क्योंकि इनको इस बात का पता है कि अगर चुनाव हो गए तो तो तुमारी जमानत नहीं बचेगी तुमारी दोनों पार्टिम का कोई टिकट लेने वाड़ा भी नहीं होगा अग्वार में तो छपाएंगे बीस हावे दने तीस हावे दने पचास हावे दने लेकिन कोई शिम्बल पकड़ने को तयार नहीं होगा इसलिए आज ये चुनाव से भाग रहे हैं पंच्यायत के चुनाव से भी भाग रहें अब लोगडाउन खियादा मेरी ख्याल में एक लोगडाउन समापत होने के बाद अगर इंड़स्ट्री खुल जाती है तो इस अज भी बंद नहीं है बजार आज भी बंद नहीं है अगर वहां भीड़ी कठा हो सकती है वहां लोग जा सकते हैं तो फिर मद्दान करने वे उनको क्या दिक्कत है फिर चुनाव क्यों नहीं करा रहे हैं चुनाव नहीं कराने का मतलब सिरफ एक यह है जब इनके जमान जपत हो जाएगी जब इनकी कोई टिकट नहीं लेगा तो फिर सरकार जो है इसमें बैठे लोगों को कुछ MLS को इस बात पर सोचने पर मजबूर होना पड़ेगा कि अगर यहीं रहे तो हमारी राजनिती हमेशा हमेशा के लिए खतम हो जाएगी और यह जो चुनाव होगा ना वो पंदर सिंग उड़ा तो इस सरकार को नहीं गिरा पाए इसने तो इसको मजबूत किया लेकिन मैं एक बात कह सकता हूं सरकार गिरा तो निश्कूंगा लेकिन सरकार की तुड़े जरूर इला दिना इस चुनाव से पहले चुनाव के बाद ऐसे जटके दूँगा इनको कि आप लोग अपनी कलम से सवे में लिखोगे बताओगे लोगों को कि अवे शिन्या में चुनाव से चुनाव की तारिख तैहोने से पहले ये बात कही थी कि मैं इनकी चुड़े जरूर जांगा ऐसे आलात पैदा कर दूँगा कि हर आदमी ये कहेगा क्या सरकार कुछ स्वार्थी लोगों की विज़े से चल रही है अगर लोग डाउन घुल जाता है तो कहीं नहीं जाओंगा मुझे तो लोगों पर वरोसा है तो लोगों में विश्वास रखने वाड़े हैं एक निमान के चलो कि उसके बाद अगर अलेक्शन कमिशन चुनाव नहीं कराएगा तो इस निस्वक्स अजन्सी पर बहुत बड़ी उंगली उठे लिए वो फिर निस्वक्स ना करते हैं कि लोग उसको यह कहेंगे कि इसको तो सरकार चला लिए अब अब जो है इसमें नहीं सरकार को है कि मैंने अख़वार में पढ़ी थी कि सर्षों की तेल की ख्रीद बंद कर दी सर्षों की ख्रीद बंद नहीं बलकि जो गरीब आज में को सर्षों का तेल दिया जाता था वो तेल अब की बार नहीं देंगे सरकार का काम होता है जनीत में काम कर लें सरकार का काम होता है सब सीडी पे लोगों की मदद कर लें यह जो डिपू बने थे यह इसलिए बनाए गए गए थे कि मेंगा खरीद के सरकार गरीब आज मी को सुस्ता राशन दें और अच्छा राशन दें मुख्य मंत्री का खुद का ब्यान था असेंबली के अंदर कि हम सर्षों का एक एक दाना करीदेंगे इस साल के नहीं कह रहा है इससे पिछले सा और सर्षों का तेल निकाड़े नहीं हर गुखा बाजमी को सरकार की तरफशे सरश्वें का त्यल सस्ते में मुयाक रहें कि फिर्शी के तीन कड़े कानून जो है मन में मंडियां बंद होगी है मप्यां मंडियां बंद होगी ज्रव करी प्रेशान होगा वां गरीव आदमी को सबसे बड़ी मार पड़ेगे यह डिपोग खतम हो जाएंगे जब प्राइवेट आदमी आपकी फसल खरीदेगा प्राइवेट आदमी जब इसका स्टोक करेगा तो सस्ता लेकर के महंगा बेचेगा वो सुक्षिडी क्यों देगा वो गरीब आजमी को सस्ते में क्यों सब्सक्राइब करें यह जो सरकार का निर्ण यह मैं तभी तो कह रहा था भी हमने मुगलों का राज सुना पड़ा है लेकिन इनों तो मुगलों को भी भुला दिया है यह एक ऐसा राज है कि जिसमें किसी के कोई शुनवाई नहीं है मैं आपके किस्षा सुनाता हूं मैंने थोड़े दिन पहले ताजा पड़ा था मैंने चानक्य की किताब पड़ी और चानक्य ने उसमें लिखा हुआ था जब चानक्य ने अपनी नीतियों के तैस अपनी राज्य में अपना समराज्य प्राफत किया तो मैं बात आई कि इसका राजा किसको बनाएगी जब राजा बनाने की बात आई तो लोगों की मनिशा थी कि इसका राजा चानक्य बनाएगी है कि चर्णक के नहीं खड़े ओके पब्लिक मेरक्ण कि थे मैं इस को प्रांत का रजय नंसे कि अपनी और सार्षरे दे सक्ता ह। लेकिन यह दुम्मेभारी इन उनने का कि पुसकर बड़ा रीजन है कामने उन्होंने कार्ण बताया कि में रस्ती व्यक्ति ही नी को जyorsun अधो को जिससे मुझे लगता है कि लोगों को रात मिले हॉं कि में कभी परिवार में राही मुझे पता रहता है। कि तरक्य अंदर जो आदमी रहता है उनको किन-किन परिष्थितियों का सामना करना परते हैं इसलिए कभी देश का परदेश का राजा जो बनाया जये है अगर उसने कभी-कभी अपने प्रिवार में जो समाजीक निरा हो। जो प्रिवारिक नीरा हो जिसने सुख और दुख नहीं देख्यों जिसके लिए सब सम्मानों वो व्यक्ति नुप्सान करते हैं इसलिए चानक्या ने राजा बढ़ने से इंकार किया अपनी जेगे उसको चंदरगुप्त मोरिया को राजा बनाया है हमारे यहां तो सारे चानक्या अश्कल ऊपर से नीचे तो यह रिखाल उनको चानक्य किताब मैं दे दिए उनको कोईशको पड़ तो लिए एक वारी को ताकि तुम कोई निर्ने ठीक करने शुरू कर दें यह निर्ने गरीब आज में को मालने का है कि नहीं है आज नहेंदरगर डिस्टिक की मेरे पास अभी किसी ने बताई थी कि वहां साथ गाओं के डीपो जो है बंद कर दिये लिए उनका राशन जो था तिन-तिन महिने का राशन अधिकारियों ने सरकार में बैठे लोगों ने मिल करके बेश दिया खागे कि वहां लोग इस बात को लेकर के सरकार का विरोध कर लेने कि इनको फर्क ने पड़े लेकिन को फर्क ने पड़े सरकार अपनी तरफ से जो मर्जी प्रियास कर लिए आम आज में विचलित नहीं हो सकते किसी एक को विचलित तो कर सकती है लेकिन इस आंदोलन से जो नाकों लोग जुड़े में उनको विचलित नहीं कर सकते उन पे इन चीजों का कोई परभाव नहीं पड़ता है उनका जो मिशन है जिस काम के लिए वो बॉर्डर इस पे बैठे हैं इस बात को लेकर व्रोद करें उनकी रोज संख्या बढ़ती जा रही है यह जो सत्ता में बैठे लोग शिरार्त कर रहे हैं यह नाक रगड़ेंगे आप देखना इनको फैसला करना पड़ेगा इनको किसान की बात को मानना पड़ेगा कि बंगाल के चुनाव से बहुत कुछ सीखाए नहीं है कि ऐसे फैसले दो-चार और लेले देश के परधान मंतरी तो फिर मुझे लगता है कि इस बीजेपी को जितनी ताकत के साथ देश का परधान मंतरी लेकर क्या था उससे भी बड़ी ताकत के साथ इसका शित्यानास करें यह आप तो दिहात्मा इन दिनों में घुने हो प्रोना की क्या शित्य है बहुत बुरा आल है जो आंकड़े दिखाए जा रहे हैं आज है हमारे यह किते हैं कि साड़े आठ जार के करीब लोग भरे हैं आज भी मैं सबसका पड़ रहा था साथ सुर कुछ केस बता रहे हैं किसी भी गाम में जाकर करके सो लोगों का टेस्ट करो आज सो में से पिचासी लोग करोना पीड़ीता है तो आंकड़े चुपाए जारे हैं कि नहीं चुपाए जारे हैं मेरे गाम के अंदर कोई दिन ऐसा नहीं है जिस्तिन करोना से एक दो एक दो लोग अपनी जानना गमारें कि सेंक्रो लोग मर अपसे पहले मैंने ना मांग रखा है कि असलियत तो चुप नहीं सकती में आपके सामने दो चार पांद दिन में आ जाएगी कि पिछले दो महिने में कि कि इतनी डेथ हुई आज कल डेथ सार्टिपकर हर आदमी लेता है और मैंने वो डेथ के कि इतने डेथ सार्टिपकर जारी वे इन दो महिनों में इस परदेश के अंदर है उनकी सुची मांगी है कि कि इतने दिन नहीं देंगे आखे देनी पड़ेगी और उसमें उसमें यह भी पुच्छ है पर्टिकुलर कि क्रोना से कितने लोग बरे कि क्रोना की बिमारी की विज़े से कितने लोगों को अपनी ज्यान गवानी करें तो सरकार की पूल तो उसी टाइम खुल जाएगी कि इन्हों तो एक जूट को छुपाने के लिए सो जूट बोलते हैं लुटेरों की जूठों की और ऐसे लोगों की सरकार है जिसने इस प्रदेश का बट्टा बिठा दिए लोग काओं ने क्रोना का टेस्ट तो नहीं करवा रहे हैं कौन कहता है नहीं कराएं सब गलत बात है सारी बातें यह कह करके परदा डाली जा रही है कि कोई व्यक्ति आज की डेट में ऐसा नहीं है जो कोई वैक्षिन कराने से कहीं यह करा हो कि भी मैं नहीं कराऊंगा आज हर आज भी वैक्षिन कराना चाहते हैं कि यह ठीक है कुछ गाहों के लिड़ने ऐसे क्यों लेने पड़े उनको उसके मजबूरी थी कि परदान मंत्री मुख्य मंत्री अगर लोग डाउन तोड़ता है तो फिर उनके ऊपर किस चीश के कानून है कि आपने खबर नहीं पड़ी मनिश्टर का ब्यान आता है कमरपाल का तो शिक्षा मंत्री है हमारा वो करते हैं मंत्रियों में दराइक सुच्वारीश लागों नहीं होते हुआ तो फिर आप क्या उबीद करोगे कि यह सरकार कैसे चल रही है जारा एक सो त्वारीश अगर कहीं किसी स्टेट में या पर्टिकुल किसी इलाके में रज़ती है तो उसमें प्राइम मिनिस्टर भी नहीं जा सकते हैं वह उसका उलंगा नहीं कर सकते हैं सबके लिए एक है व जो ड्यूटी मजी स्टेट है जिसने वह आदेश जारी किया है उसको कोई चैलेंज नहीं है जो आदेश देता है वही वापीष ले सकते हैं दूसरा नहीं कर सकता है इनको यह पता निए विचारों को आस तक है पांत साल स्पिकर रहा है अब दो साल से मंत्री है उसको यह मुझे राणी होती है जब इस्त्रय के लोग ब्यान देते है, नुझे नहीं मेरे ख्याल सब को राणी होनी की आपको। कि अचिछान पीशन मेरे को अचिछान मेरे खोग आपको। राणी होती है विस्त्रय को बाणी होती है व उनलो आपकोड़े श्त्रय कुछाती है एक प्रवुद्ट्र याist्वे एक लिए-चानज के बन्यान घ्लाए लिए झाल, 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 झाल